बेकरी और कन्फेक्शनरी का भी डिप्लोमा आता है। अगर आपको केक वगैरह बनाना पसंद है है ना, तो कुकिंग वगैरह आपको पसंद है बेकरी सिस्टम में, तो बेकरी का भी डिप्लोमा आता है। बहुत सारी लड़कियां हैं आजकल करती हैं ये काम और अच्छा लगता है उन्हें, वो इसको अपना प्रोफेशन भी बना सकती हैं। दोस्तों वो कहावत बहुत सही है कि भीड़ के साथ चलोगे तो गायब हो जाओगे, दिखोगे नहीं, इसलिए कुछ अलग करो, करियर भी वही है। तो आप अगर एक स्टूडेंट हो और मुझे पता है कि मेरी वीडियोस देख रहे हो तो भाई आपके लिए कुछ इंटरेस्टिंग तो आज आएगा ही आएगा। सभी कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स के लिए एक अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ hotel management की। hotel management एक ऐसा कोर्स है जिसे आप ट्वेल्थ के बाद भी कर सकते हो, B.Com के बाद भी कर सकते हो, जिसे आप डिप्लोमा में भी कर सकते हो, सर्टिफिकेट में भी कर सकते हो, डिग्री में भी कर सकते हो, और आर्ट वाले भी कर सकते हैं, साइंस वाले भी और कॉमर्स वाले भी। लेकिन कुछ लोगों को भ्रम है hotel management को लेकर। वो ये सोचते हैं कि शायद शायद hotel management एक ऐसा कोर्स है जिसे करने के बाद हम वेटर बन जाएंगे होटल में, जिन्हें करने के बाद हम कुक बन जाएंगे होटल में। दोस्तों नहीं, आज आपका इस सारा भ्रम मैं दूर कर दूं अपनी इस video में। अगर आप चाहते हैं आपका करियर बने हंड्रेड परसेंट, कोई ऐसा कोर्स सर बता दे, आप ट्वेल्थ में हो, आप B.Com में हो, आप कोई भी एनीबडी एल्स मेरी video देख रहे हो, तो video को लास्ट तक देखना स्किप किए बिना, क्योंकि आज मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं अबाउट hotel management. ये कोर्स नहीं, ये एक फ्यूचर है और ये कोरोना के बाद से इसकी डिमांड बहुत बढ़ गई है। क्यों बढ़ गई है? क्योंकि लोग दो तीन चार साल घर में बंद रहे, अब उन्हें घूमना है। और ऐसा नहीं है, hotel management में सब चीज़ें आती है। यहाँ तक कि दोस्तों जो एयरप्लेन सभी जानते हैं, एयरप्लेन के अंदर जो फूड सप्लाई किया जाता है, सर्विंग वगैरह की जाती है, वो भी hotel management स्टाफ का ही काम होता है। वो जो शिप क्रूज़ के अंदर चलता है या आर्मी, जितनी भी हमारे देश में आर्मी की बटालियंस है उनमें भी रहता है, वो भी कहीं ना कहीं यही रहता है। और आपको बता दूं, गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूट भी है ऑल ओवर इंडिया में जगह जगह पर, जिसका नाम है I I H M, Indian Institute of Hotel Management. यहाँ से अगर आप कर लेते हो तो आपको फ्री बराबर पड़ता है कोर्स ये। और इनका बस एक एंट्रेंस टेस्ट होता है जो आपको देना होता है, जो हर साल अप्रैल में होता है। चाहे आप मास्टर डिग्री लेना चाहते हो, चाहे आप बैचलर डिग्री लेना चाहते हो, चाहे आप डिप्लोमा करना चाहते हो, ठीक है। तो चलिए video को आगे बढ़ाते हैं और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज आपके सामने यहाँ पर रखते हैं दोस्तों। तो मैं ऑफिशियल साइट पर हूँ एक, जहाँ पर मुझे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ली, क्योंकि इतनी सारी इन्फॉर्मेशन मैं अगर लिखूंगा बोर्ड पर तो that is going to be enough time taking. तो मैं इतना टाइम टेकिंग ना लेता हुआ अब यहाँ पे सीधा चलते हैं और समझाते हैं। देखो, अगर मैं बात करूँ बैचलर लेवल के भी कोर्स आते हैं, मास्टर लेवल के भी आते हैं और डिप्लोमा लेवल के भी आते हैं। तो पहले कुछ नाम मैं आपको बताऊंगा जिससे कि आपको ये चीज़ पता लग जाए कि इतनी सारी फील्ड्स भी होती हैं। अब मैं आपको कुछ एग्जांपल देता हूँ। होटल के अंदर कितनी सर्विसेज होती हैं, मार्केटिंग की अलग होती है, ट्रैवलिंग की अलग होती है, हॉस्पिटैलिटी अलग होती है जो रूम सर्विस वगैरह होती है, कुकिंग का अलग होता है, मैनेजमेंट का अलग होता है, और इंटीरियर का अलग होता है, और भी बहुत कुछ है दोस्तों। उसके अलावा इसमें बहुत करियर है। देखो बैचलर डिग्री की बात करूं तो bachelor of hotel management BHM course आता है, ट्वेल्थ के बाद कोई भी कर सकता है, इसमें मैथ की भी नीड नहीं है। बैचलर ऑफ हॉस्पिटल मैनेजमेंट भी आता है, hospitality management भी आता है, याद रखना, और BHMCT भी के नाम से आता है। बीएससी का कोर्स भी आता है, बीएससी कैटरिंग साइंस के नाम से, ये भी hotel management का ही एक पार्ट है। बीएससी हॉस्पिटैलिटी स्टेट स्टडीज़ के नाम से भी आता है, ये भी एक कोर्स है। लेकिन ये सब कोर्स आफ्टर ट्वेल्थ कर सकते हो, चार साल के कोर्स होते हैं, फीस भी इनकी लाख दो लाख रुपए होती है, अच्छी खासी अर्निंग आप यहाँ से ले सकते हो। अब बात करें नेक्स्ट लेवल पे, द मास्टर कोर्सेज जो आप B.Com के बाद कर सकते हो। बहुत से लोग ऐसे हैं जो B.Com के बाद चाहते हैं अपना करियर बनाना, so they can use it. B.Com के बाद आप इनमें से कोई कोर्स कर लो। देखो ये डिप्लोमा भी आप B.Com के बाद कर सकते हो, ये डिग्री भी। Master in tourism and hotel management, ये एक मास्टर कोर्स है टूरिज्म और hotel management में। जब आप पढ़ाई करोगे तो आपको अपनी फील्ड मिल जाएगी। जैसे हम लॉ करते हैं, लॉ के अंदर क्या है, tax law, defence law, criminal law, हमें चूज़ करना पड़ता है, जिसकी प्रैक्टिस करेंगे उसमें करियर बन जाएगा। ऐसी hotel management है, hotel management में बीस से भी ज़्यादा फील्ड्स होती हैं, जिस चीज़ में आपका मन करे उसमें आप कर सकते हो। सबसे अच्छी बात है बड़े बड़े होटल्स में जॉब मिल सकती है, फॉरेन में जॉब मिल सकती है, आर्मी में जॉब मिल सकती है, क्रूज शिप पे, एयरलाइंस में जॉब मिल सकती है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों, ठीक है। एक MSc tourism and hospitality management का कोर्स आता है, एक मास्टर ऑफ hotel management का कोर्स आता है। ये आते हैं इसी नाम से मास्टर डिग्री के दो साल के कोर्स, जो अगर आप करते हो गवर्नमेंट से तो आपको देना पड़ेगा एंट्रेंस, अगर आप करते हो प्राइवेट से तो आपको उनके बेसिस पर ही एडमिशन मिलेगा। अब कुछ डिप्लोमा भी है, जैसे hospitality management का diploma, post graduation diploma in hotel management, ये पीजी पीजी एक डिप्लोमा है जो आप B.Com के बाद कर सकते हो। डिप्लोमा हाउसकीपिंग का, उसके अलावा एविएशन हॉस्पिटैलिटी, एविएशन आपको पता होगा, एविएशन होता है जो एविएशन कंपनी वो होती है जो एयरलाइंस उड़ाती हैं, प्लेन उड़ाती हैं, उनमें भी हॉस्पिटैलिटी का काम होता है। बेकरी बेकरी और कन्फेक्शनरी का भी डिप्लोमा आता है। अगर आपको केक वगैरह बनाना पसंद है, है ना, तो कुकिंग वगैरह आपको पसंद है बेकरी सिस्टम में, तो बेकरी का भी डिप्लोमा आता है। बहुत सारी लड़कियां हैं आजकल करती हैं ये काम और अच्छा लगता है उन्हें, वो इसको अपना प्रोफेशन भी बना सकती है। Diploma in food production, food production में आता है, और इसमें भी आपको बता दूं चाइनीज़ फूड, इटालियन, कॉन्टिनेंटल, ऐसे डिफरेंट फूड्स के अलग अलग वो हैं। अब उसमें आप एक्सपर्टाइज लेंगे तो वहाँ पे आप काम कर सकते हो। आपके इंटरेस्ट के ऊपर बात है। Food production, diploma in hotel management, hotel management catering technology, ये सब आ गया।
अब बात करें, अगर आप चाहते हो गवर्नमेंट hotel management कॉलेज से पढ़ाई करना, तो उसके लिए एक एंट्रेंस होता है जिसका नाम ध्यान से सुनिएगा, N C H M C T. ये नाम होता है N C H M C T. ये हर साल अप्रैल में होता है, कभी मार्च लास्ट में, कभी अप्रैल लास्ट में। तो ज़रूर से विजिट करें I I H M Indian Institute of Hotel Management की ऑफिशियल साइट्स पर, वहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हर साल डिप्लोमा करो, डिग्री करो, गवर्नमेंट से करना है तो आपको देना पड़ेगा एक एंट्रेंस। अगर आप चाहते हो ये प्राइवेट से करना तो किसी भी इंस्टीट्यूट से आप कर सकते हो जो आपके नियर बाय हो, अच्छी सर्विस देता हो, वहाँ से अपने हिसाब से हो जाएगा। ठीक है, देखो अगर मैं कोर्स की बात करूँ, करने के बाद आपको five star hotel, four star, three star hotel में अच्छी Salary पे जॉब मिल जाती है। अगर आपको जानकर हैरानी होगी कि होटल स्टाफ की Salary लाख प्लस होती है, जितना बढ़िया होटल होगा। आप क्या सोचते हो, ताज होटल जो मुंबई के अंदर भी है, उनकी ब्रांच दिल्ली के अंदर भी है, हर बड़े शहर में है, उनके वेटर की Salary भी सत्तर अस्सी हज़ार रुपये महीना होती है। अब उसे समझ जाओ क्यों, क्योंकि उसे इंग्लिश बोलनी आनी चाहिए, उसके पास ये कोर्स होना चाहिए और बहुत कुछ। तो ऐसे ही किसी को राह चलते को वेटर की नौकरी पे नहीं रखते, जैसे आपके घर के आसपास के रेस्टोरेंट में होगा, वहाँ नहीं ऐसा होता। तो ये जॉब भी काफ़ी अच्छी होती है। नीचे आइए चलते हैं। अब इस कोर्स के सेक्टर आपको मैं बताता हूँ, सेक्टर क्या क्या है। सबसे पहला सेक्टर है फास्ट फूड ज्वाइंट मैनेजमेंट। जो फास्ट फूड चेन है ना, रेस्टोरेंट में फास्ट फूड के लिए अलग कैटर होता है, रेस्टोरेंट में कॉन्टिनेंटल के लिए अलग कैटरिंग होती है, अब मतलब बनाने वाला अलग होता है, ध्यान रखना। तो फास्ट फूड का आपको इंटरेस्ट है। क्रूज शिप hotel मैनेजमेंट, हर क्रूज के अंदर एक होटल होता है, उसका मैनेजमेंट का होता है। एक होता है एयरलाइंस कैटरिंग का, उसमें भी होता है कैटरिंग डिपार्टमेंट। इसके अलावा आर्म फोर्सेज में एक आता है मिनिस्ट्रियल कन्वर्जन, जैसे हमारी मिनिस्ट्री होती है अलग अलग, तो वहाँ पर भी फूड वगैरह का रहता है। उसके अलावा बहुत सारी सर्विसेज होती हैं, जैसे बैंक, इंश्योरेंस हाउसेज में कैटरिंग की डिपार्टमेंट्स होते हैं। जितने भी सरकारी डिपार्टमेंट्स हैं सब में कैटरिंग का एक अलग से डिपार्टमेंट होता है, जिसके लिए डिग्री होती है hotel management की। अब आप चाहते हैं अगर B.Com के बाद अपना करियर बनाना, तो उसके लिए ऑप्शन देता हूँ मैं आपके लिए। सबसे अच्छा ऑप्शन है आप डिप्लोमा कर लो, कोई भी साल का, डेढ़ साल का डिप्लोमा कर लो hotel management से करोगे तो उसमें अपनी फील्ड चुन लेना, जो आपको सही लगे उसे आप कर देना। ठीक है, अब Fees की मैं बात करूँ तो देखो Fees वही है जैसा कॉलेज वैसी उसकी Fees, अच्छी फैसिलिटी के साथ अच्छी Fees वो यहाँ पर रखते हैं। मिनिमम आपको डिप्लोमा की Fees दस हज़ार से बीस हज़ार दिखेगी और कोर्स की Fees पचास हज़ार से एक लाख प्राइवेट में। गवर्नमेंट में Fees दस हज़ार से ऊपर नहीं होती। ठीक है।
अब देख लो, अगर मैं बात करूँ पहले सर्टिफिकेट कोर्सेज़ की, तो आठ से दस हज़ार रुपये में ये कोर्स हो जाता है एक साल में, Salary अच्छी मिल जाती है, ठीक है। और इसमें कोई भी ग्रेजुएशन के बाद आप कर सकते हैं, कोई मिनिमम मार्क्स आपसे नहीं मांगे जाते, आपको बस अपना इंटरेस्ट देखना है किस फील्ड में आप जाना चाहते हो। कुछ लोगों को टूर एंड ट्रैवल पसंद है तो वो उससे रिलेटेड टूर एंड ट्रैवल में अपना करियर बना सकते हैं। कुछ लोगों को मैनेजमेंट पसंद है, हॉस्पिटैलिटी पसंद है, कुकिंग पसंद है, है ना, आप रिसेप्शनिस्ट का भी जॉब होता है, और भी बहुत सारी जॉब्स होती हैं दोस्तों, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये देखिए, आपको बहुत सारे कोर्स ऐसे भी हैं जो आपको फ्री मिल जाएंगे, तो Salary वैलरी सब अच्छी होती है, ठीक है। और डिप्लोमा की अगर मैं बात करूँ तो डिप्लोमा में भी बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। अब अपॉर्चुनिटीज़ की मैं बात करूँ, होटल मैनेजर आप बन सकते हो, हाउस कीपिंग मैनेजर आप बन सकते हो, फ्रंट ऑफिस मैनेजर आप बन सकते हो, शेफ़ आप बन सकते हो, स्टवार्ड्स आप बन सकते हो, फ्लोर सुपरवाइज़र आप बन सकते हो। जैसे होटल में दस फ्लोर हैं तो एक फ्लोर का एक सुपरवाइज़र होता है जिसकी जिम्मेदारी होती है कि वहाँ पे जितने भी रूम्स हैं वो अच्छे हों, उनमें कोई भी कमी ना हो किसी भी चीज़ की। उसका काम बस यही होता है। बाबूजी बनाओ घूमता रहता है, सर कोई दिक्कत, ऐसे करके, है ना। उसके नीचे काम करने वाले बहुत लोग होते हैं। फूड एंड बेवरेज मैनेजर होता है जिसका काम होता है फूड वगैरह की, एक होता है सप्लाई चेन देखना कि भाई क्या चीज़ ख़त्म हो गई है लेके उसे अरेंज करना, एक होता है बनाने के ऊपर वो देखना क्या अरेंजमेंट है। तो दोस्तों एक होटल में, एक ढंग के होटल में दुनिया भर का स्टाफ होता है और आपको बस अपना इंटरेस्ट देखना है। अगर आप भी चाहते हो अच्छी Salary हो, हाई फाई जॉब हो, है ना, आप सारे दिन अपना मौज में ही घिरे रहें, तो मुझे लगता है hotel management is a very good course for you. और अगर आप इसमें करियर बनाना चाहते हैं, आप किस तरह का कोर्स चाहते हैं, क्या आप डिग्री कोर्स चाहते हैं आफ्टर ग्रेजुएशन या ट्वेल्थ, या मैनेजमेंट कोर्स चाहते हैं, कमेंट करके ज़रूर से बताना। और अच्छा कॉलेज अगर आप कहेंगे, मुझे पता है बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे, सर मैं दिल्ली से हूँ, मुझे कोई अच्छा कॉलेज बता दो, मैं महाराष्ट्र से हूँ, मुझे कोई अच्छा कॉलेज। अच्छा कॉलेज क्या होता है, आप अपने गूगल पर डालें hotel management institute near me, बहुत सारे इंस्टीट्यूट आपके पास आ जाएंगे। उनकी वेबसाइट पर जाकर विजिट करें, देखें रिव्यूज़ क्या हैं, जाकर विजिट करें, उनकी फ़ीस पता करें, पिछले साल का उनका स्कोर पता करें, देन उसके बाद आप वहाँ से काम करें तो आपका नियरली काम अच्छे से हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, तो I will make it for you. Thank you.